दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, डिलीटेड फोटोज को आप कैसे दोबारा से वापस ला सकते हो। क्योंकि काफी टाइम ऐसा होता है कि गलती से हमारे जो इंपॉर्टेंट फोटोज होते हैं वो गैलरी से डिलीट हो जाते हैं, हम काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं, डिलीटेड फोटोज को रिकवर नहीं कर पाते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो। देखो एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं, डिलीटेड फोटोज को रिकवर करना आसान नहीं होता है, ठीक है। अगर आप डेटा का बैकअप क्रिएट नहीं करते हो, फोटोज का बैकअप क्रिएट नहीं करते हो, दोस्तों डिलीटेड फोटोज को रिकवर करना ईजी नहीं होता है, ठीक है। कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो काम करते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप ट्राई कर सकते हो। हो सकता है कि आपके फोन में एप्लीकेशन काम कर जाए, आपके डिलीटेड फोटोज रिकवर हो जाए। इसके साथ में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे आप अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को जिंदगी भर के लिए सेव कर सकते हो, लाइफ टाइम तक के लिए आप कैसे सुरक्षित रख सकते हो। अगर गलती से आपके फोटोज डिलीट हो जाते हैं, अगर इन फ्यूचर कभी आपके फोटोज गैलरी से डिलीट हो जाते हैं, तो दोस्तों आप गूगल फोटोज की हेल्प से, गूगल फोटोज ऐप को यूज करके अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, ठीक है। तो आज का ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जरूरी है। अगर आपका फोन खराब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है, सिंपली आपको अपने जीमेल अकाउंट को नए फोन में लॉगिन करना है, आपके पुराने सभी इंपॉर्टेंट फोटोज दोबारा से वापस आ जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, डिलीटेड फोटोज को आप कैसे दोबारा से वापस ला सकते हो, ठीक है। सबसे पहले हम गैलरी को ओपन करते हैं। अब हम कुछ फोटो गैलरी से डिलीट कर देते हैं। तो दोस्तों हमने गैलरी से 10 फोटो डिलीट कर दिए हैं, ठीक है। जब भी कोई फोटो, जब भी कोई भी फोटो गैलरी से डिलीट होता है दोस्तों, वो डिलीट होने के बाद 30 दिन तक रिसेंटली डिलीटेड के अंदर रहता है। आप चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज करते हो दोस्तों, आपके फ़ोन में एक फोल्डर होगा रिसेंटली डिलीटेड के नाम से या बिन के नाम से, ठीक है। अगर गलती से आपका फोटो डिलीट होता है, बस आपको करना क्या है, रिसेंटली डिलीटेड फोल्डर को ओपन करना है। जब आप इसको ओपन करोगे आपके सभी डिलीटेड फोटोज आपको यहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। यहां पर 30 दिन तक फोटो सेव रहता है। अगर आप 30 दिन के अंदर इस फोल्डर को ओपन करोगे आपके डिलीटेड फोटोज यहां पर शो हो जाएंगे। आप अपने डिलीटेड फोटोज को इस तरह रिस्टोर कर सकते हो, रिकवर कर सकते हो, ठीक है। आप देखो हमने एक फ़ोटो रिस्टोर कर दिया है, दोबारा से गैलरी में वापस आ चुका है, ठीक है। ये पहला प्रोसेस है। अगर दोस्तों रिसेंटली डिलीटेड के अंदर फोटो आपका नहीं दिखता है, ठीक है, यहाँ पर आपका फोटो शो नहीं होता है, तो आपको करना क्या है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। किसी किसी फ़ोन में थर्ड पार्टी एप्लीकेशन काफ़ी अच्छा काम करता है। ओके, आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है Photo recovery, ठीक है। आपको यहाँ पर सर्च करना है Photo recovery, ठीक है। जब आप Photo recovery सर्च करोगे आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन मिलेगा, फाइल रिकवरी Photo recovery. आपको इस पर टैप करना है। 4.4 की काफ़ी अच्छी रेटिंग है, 10 मिलियन से भी ज़्यादा बार इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया जा चुका है। आपको यहाँ से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। आप देखोगे तो आपको यहाँ पर काफ़ी सारे एप्लीकेशन मिलेंगे, ठीक है। आप इनके डाउनलोड्स देख सकते हो, 50 मिलियन प्लस डाउनलोड हैं, 100 मिलियन प्लस डाउनलोड हैं, ठीक है। ये एप्लीकेशन काम करते होंगे तभी लोगों ने इन एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया है, ठीक है। तो आपको इन एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ट्राई करना है, ठीक है। कभी-कभी एप्लीकेशन काम कर जाता है, डिलीटेड फोटोज दोबारा से वापस आ जाते हैं, तो आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, एप्लीकेशन को ओपन करना है। जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे, ठीक है, आपको यहां पर एक दो एड्स भी शो होंगे। अब आपको ओके पर टैप करना है। दोस्तों आपको यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, ठीक है। आपको स्टार्ट पर टैप करना है। अब आपको इस एप्लीकेशन का परमिशन अलाउ कर देना है। अब आपको यहां पर काफ़ी सारे ऑप्शंस होंगे, ठीक है। आपको फोटो रिकवर करना है तो आपको फोटो पर टैप करना है, इसके बाद आपको अलाउ करना है, परमिशन को अलाउ कर देना है, ठीक है। अब आपको यहां पर दो ऑप्शंस होंगे, scan all files, scan deleted files, ठीक है। तो हमें डिलीटेड फोटोज को सर्च करना है, आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर टैप करना है, ठीक है। अब ये स्कैनिंग करेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो आप यहां पर देख सकते हो स्कैनिंग कंप्लीट हो चुका है। ओके, अब दोस्तों आपको यहां पर आपके सभी डिलीटेड फोटोज शो हो जाएंगे। आपको ऐड को कट करना है। अब आप यहां पर देख सकते हो काफ़ी सारे डिलीटेड फोटोज शो हो रहे हैं, ठीक है। आपको इसको हाइड करना है। अब दोस्तों अगर आप इन डिलीटेड फोटोज को रिकवर करना चाहते हो, आपको इन फोटोज को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, ठीक है। कैसे सेलेक्ट करना है, आपको यहां पर टैप करना है, इस तरह आपको फोटोज को सेलेक्ट करना है।
ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिकवर का, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे दोस्तों आपके डिलीटेड फोटोज रिकवर हो जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हो हमने तीन फोटोज सेलेक्ट किए थे, तीनों फोटोज रिकवर हो चुके हैं, ठीक है। तो इस तरह आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करके अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों कुछ फ़ोन में ये एप्लीकेशन काम करते हैं, कुछ फ़ोन में काम नहीं करते हैं। अब इसके बाद हमारा जो अगला प्रोसेस है कि कैसे आप अपने इंपॉर्टेंट फ़ोटोज को लाइफ टाइम तक के लिए सेव कर सकते हो, ज़िंदगी भर के लिए आप अपने इंपॉर्टेंट फ़ोटोज को कैसे सुरक्षित रख सकते हो, ठीक है। अभी आप देख सकते हो हमने तीन फोटोज रिकवर किए हैं, तीनों फोटो गैलरी में दोबारा से वापस आ चुके हैं। ओके, देखो अगर आप अपने फोटोज को ज़िंदगी भर के लिए सेव करना चाहते हो तो आपको एक एप्लीकेशन यूज करना है जिसका नाम है फोटोज। आप चाहे किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज करते हो, आपके फ़ोन में ये फोटोज ऐप ज़रूर होगा। आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे दोस्तों आपके गैलरी के सारे फोटोज आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है। अब आपको करना क्या है, फोटो पर टैप करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड का, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपका फोटो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो फोटो हमारा अपलोड हो चुका है। जो भी फोटो अपलोड हो जाएगा उस पर ये आइकन बन जाएगा, ठीक है, ये वाला आइकन बन जाएगा। तो इस तरह आप एक एक करके अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव कर सकते हो। अगर आप एक साथ करना चाहते हो सेलेक्ट करके, तो दोस्तों आपको इस तरह फोटोज को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप, आपको इस पर टैप करना है। आपके सभी सेलेक्टेड फोटोज सेव हो जाएंगे, अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। आप एक जीमेल अकाउंट के अंदर पंद्रह जीबी तक का फोटो वीडियो फ्री में अपलोड कर सकते हो। अगर इन फ्यूचर कभी आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है या फ़ोन रीसेट हो जाता है, सिंपली आपको अपने इसी जीमेल अकाउंट को फ़ोन में लॉगिन करना है, आपके सभी सेव किए गए फ़ोटोज आपको दोबारा से वापस मिल जाएंगे, ठीक है। अगर हम इन फोटोज को गैलरी से डिलीट कर दें दोस्तों, डिलीट करने के बाद भी ये फोटो फोटोज ऐप में सेव रहेंगे, ठीक है। हम गैलरी को ओपन करते हैं और यहाँ से इन फोटोज को डिलीट कर देते हैं। तो हमने इन फोटोज को डिलीट कर दिया, ठीक है। अब हम फोटोज ऐप को ओपन करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो फोटोज ऐप के अंदर हमारे फोटोज सेव हैं, ठीक है। अगर आपको इनको रिकवर करना है, वापस लाना है, आपको फोटो पर टैप करना है, थ्री डॉट पर टैप करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का, आपको डाउनलोड पर टैप करना है, ये डाउनलोड होकर आपके गैलरी में दोबारा से वापस आ जाएगा। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका है फोटोज को ज़िंदगी भर के लिए सेव करके रखने का, ठीक है। आपके फोटोज कभी भी डिलीट नहीं होंगे अगर आप एक बार फोटोज ऐप के अंदर अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को सेव कर दोगे। ओके, और ये जीमेल अकाउंट आपके पास हमेशा रहना चाहिए, इसका पासवर्ड आपको पता रहना चाहिए। जिस फ़ोन में आप जीमेल अकाउंट को लॉगिन करोगे उस फ़ोन में आप अपने इंपॉर्टेंट फ़ोटोज़ को वापस ला पाओगे, ठीक है। तो दोस्तों ये तरीका है डिलीटेड फ़ोटोज़ को रिकवर करने का, इंपॉर्टेंट फ़ोटोज़ को ज़िंदगी भर के लिए सेव करने का। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।